फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल फिनोवेशंस अपडेट्स। साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है और आज का फर्स्ट अपडेट है डेली consumer products बनाने वाली बड़ी कंपनी Hindustan Unilever Limited के chairman और managing director Sanjeev Mehta की सैलरी फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में 2.86% बढ़कर 19.42 करोड़ रुपीस हो गई है। कंपनी की एनुअल रिपोर्ट में ये जानकारी दी गई है। पिछले फाइनेंशियल ईयर 2018-19 में Sanjeev Mehta की सैलरी 18.88 करोड़ रुपीस थी, जबकि 2017-18 में ये 19.37 करोड़ रुपीस थी। नेक्स्ट अपडेट है, पूरे देश में जारी lockdown के बाद भी देश के सबसे बड़े डोमेस्टिक प्राइवेट बैंक एचडीएफसी ने पिछले 40 दिनों में 2.5 लाख नए कस्टमर्स जोड़े हैं। बैंक ने ऑनलाइन इंस्टेंट सेविंग्स अकाउंट खोलने की फैसिलिटी देकर ये कस्टमर हासिल किए हैं। इसके लिए बैंक ने अपनी केवाईसी प्रोविजंस को लिमिटेड कर दिया था, साथ ही कस्टमर को पूरी डिटेल भरने के लिए एक साल का टाइम दिया है। इस फैसिलिटी के लिए बैंक ने अप्रैल लास्ट में इंस्टेंट अकाउंट ऐप भी पेश किया था। हालांकि lockdown के दौरान बैंकों को एसेंशियल सर्विस के दायरे में रखा गया था, ब्रांचेस को खोलने की परमिशन थी, लेकिन कस्टमर्स का ब्रांचेस में आना कम हो गया था। इसीलिए बैंक ने नए खाते खोलने के लिए ऑनलाइन सर्विस शुरू की थी। इन नए बैंक अकाउंट्स के लिए बैंक ने मेट्रो सिटीज में मंथली मिनिमम अमाउंट की लिमिट टेन थाउजेंड रुपीज, टाउन्स में फाइव थाउजेंड रुपीज और रूरल एरियाज में ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज रखी है। नेक्स्ट अपडेट है, अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी ने रिलायंस इंडस्ट्रीज की डिजिटल यूनिट जियो प्लेटफॉर्म्स में 5,683.5 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट किया है। रिलायंस इंडस्ट्रीज के अनुसार एडीआईए ने जियो प्लेटफॉर्म्स में 1.16% हिस्सेदारी के बदले ये इन्वेस्टमेंट किया है। ये पिछले सात हफ्तों से भी कम टाइम में जियो प्लेटफॉर्म्स में आठवां इन्वेस्टमेंट है। इन आठों इन्वेस्टमेंट से रिलायंस इंडस्ट्रीज ने अभी तक टोटल 97,855.65 करोड़ रुपीस कलेक्ट कर लिए हैं। कंपनी इस फंड का इस्तेमाल पुराने लोन को चुकाने में कर सकती है। नेक्स्ट अपडेट है, ब्रिटेन की pharmaceutical company AstraZeneca ने अपनी American company Gilead Sciences के साथ Potential Merger के लिए कॉन्टैक्ट किया है। इस तरह के पोटेंशियल एग्रीमेंट से दो बड़ी drug manufacturing companies corona virus के खिलाफ जारी लड़ाई में एक साथ मिलकर पार्टिसिपेट कर सकेंगी। इस तरह का कोई एग्रीमेंट पॉलिटिकली भी बेहद सेंसिटिव होगा, क्योंकि अलग-अलग देशों की गवर्नमेंट्स पोटेंशियल वैक्सीन और इलाज पर अपना कंट्रोल चाहती है। नेक्स्ट अपडेट है, Bajaj finance की लिस्टिंग को 26 साल हो गए हैं। इन 26 सालों में Bajaj finance market का असली multibagger साबित हुआ है। Bajaj Finance ने अपने 26 सालों की जर्नी में वो अचीवमेंट्स हासिल किए हैं जिन्हें दोहराना आसान नहीं है। सिर्फ फोर थाउजेंड रुपीज का इन्वेस्टमेंट आज लगभग 2.5 करोड़ रुपीस बन चुका है, वो भी तब जब शेयर्स अपने हाई से हाफ पर हैं।
आपको बता दें कि 7 जून 1994 को Bajaj Finance की लिस्टिंग बीएसई पर हुई थी, जबकि 1 अप्रैल 2003 में ये शेयर एनएसई पर लिस्ट हुआ था। क्या आपके पोर्टफोलियो में भी Bajaj Finance का शेयर है? अगर हाँ तो आपने इसे किस प्राइस पर बाय किया था? आप अपने जवाब हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। नेक्स्ट अपडेट है, Air India की ground handling company Air India airport services limited ने एक नोटिस जारी करके बताया है कि Coronavirus संक्रमण के कारण यदि किसी एम्प्लॉय की मौत हो जाती है तो कंपनी उसकी Family Members को नौकरी देगी। AIASL के अनुसार कंपनी दी गई शर्तों के साथ एयरपोर्ट पर ही जॉब प्रोवाइड कराएगी। आपको बता दें कि AIASL देश में 81 एयरपोर्ट्स की ग्राउंड हैंडलिंग करता है। नेक्स्ट अपडेट है, BS-6 Emission standards वाले व्हीकल्स पर अब एक Centimetre लंबी ग्रीन Strip लगानी होगी। सरकार ने ऐसे व्हीकल्स पर ग्रीन स्टिकर को मैंडेटरी कर दिया है। ये आदेश 1 अक्टूबर 2020 से लागू होगा। Ministry of road transport and highways की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार BS-6 Emission standards वाले व्हीकल्स की थर्ड रजिस्ट्रेशन प्लेट के ऊपर एक Centimetre का ग्रीन स्टिकर लगाना होगा। Motor vehicle high security registration plates order 2018 में अमेंडमेंट्स के जरिए ये ऑर्डर जारी किया गया है। नेक्स्ट अपडेट है, अगर आप gold में इन्वेस्ट करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपके पास Sovereign Gold बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करने का एक शानदार मौका है। Sovereign Gold Bond स्कीम 2020-21 के सीरीज 3 में इन्वेस्टमेंट 8 जून से खुल गया है। इस स्कीम में 12 जून 2020 तक इन्वेस्ट किया जा सकता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इस स्कीम के लिए प्राइस भी फिक्स कर दिया है। अपकमिंग सीरीज के लिए sovereign gold bonds price four thousand six hundred seventy seven rupees पर ग्राम तय किया गया है। साथ ही सरकार ने ऑनलाइन अप्लाई करने और डिजिटल पेमेंट करने वाले इन्वेस्टर्स को फिफ्टी रुपीज पर ग्राम की छूट देने का फैसला किया है। ऐसे इन्वेस्टर्स को बॉन्ड के इशू प्राइस के तौर पर four thousand six hundred twenty seven rupees पर ग्राम देने होंगे। नेक्स्ट अपडेट है, Enforcement Directorate ने Yes Bank Money laundering मामले की जांच के दौरान Mumbai में global tourism and travel company Cox and Kings के 5 परिसरों पर छापे मारे हैं। सेंट्रल एजेंसी ने prevention of money laundering act के तहत ये छापे मारे हैं। Cox and Kings Yes Bank के टॉप बोरोवर्स में था और बैंक ने कंपनी को 2260 करोड़ रुपीस का लोन दिया था। आपको बता दें कि ईडी एक कथित फ्रॉड के मामले में Yes बैंक और कई दूसरे बड़े कॉर्पोरेट ग्रुप्स की जांच कर रहा है, जिन्हें बैंक द्वारा दिया गया भारी लोन एनपीए बन गया है। नेक्स्ट अपडेट है, auto parts बनाने वाली company Steel Strips Wheels Limited के अनुसार COVID-19 महामारी के चलते लागू lockdown में राहत मिलने के बाद उसके सभी प्लान्स में काम शुरू हो गया है और कंपनी को उम्मीद है कि इस साल सितंबर तक उसका प्रोडक्शन COVID-19 से पहले के लेवल के 75% तक पहुंच जाएगा।
कंपनी के अनुसार उसके हर प्लांट में कस्टमर्स की डिमांड के अनुसार काम शुरू हो गया है। कंपनी के पंजाब, चेन्नई और जमशेदपुर में तीन प्लांट्स हैं। तीनों प्लांट्स की total annual production capacity 1.66 crore wheels हैं। कंपनी मेनली कार और ट्रक के व्हील्स बनाती है। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन समाप्त होता है। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो जरूर वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही इन्वेस्टमेंट, फाइनेंस और स्टॉक मार्केट को सीखने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.finnovations.com जरूर विजिट कीजिए। आप अपनी किसी भी क्वेरी के लिए eight two eight seven nine three six four five one और eight two eight seven nine three six four five two number पर कॉल और व्हाट्सएप कर सकते हैं। वीडियो को देखने और हमसे लगातार जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।